नमस्कार दोस्तों आपके अपने यूटूब चैनल हैल्थ ओनलाइन में आपका स्वागत है दोस्तों आज हम आपको गले में दर्द होने पर घरेलू उप्चार वा घरेलू उपायों के बारे में बताएंगी दोस्तों गले में दर्द होने की समश्या बहुत ही आम है जिसके लिए लोग डोक्टर के पास जाते हैं और इन में से अधिक बच्चे होते हैं गले में दर्द होना बहुत ही छोटी समिश्या के रूप में जाना जाता है जिसमें कुछ भी खाने पीने में तकलीफ होने लगती है यह कभी कभी ऐसेहनिये भी हो जाता है लेकिन ऐलोफेतिक दवाईयों के अलावा घरेली नुक्से उपलब्ध हैं जिसके दोवारा हम गले के रोग को बिलकुल ठीक कर सकते हैं चलिए दोस्तो जानते हैं वह कौन से नुक्से हैं नमर एक दोस्तो नमकीन पानी के गरारे दोस्तो यदि आपको जल्दी ही आराम चाहिए तो आपको गरम पानी और नमक से पांस से दस बार गरारे करने चाहिए वैसे तो आपको गरार करने के बारे में दादी मा नानी मान से सुना ही होगा दोस्तों इससे आपको जल्दी रोग से रात मिलेगी नमर दोस्तों गुंगने पेपदार्थों का इस्तिमाल करें दोस्तों यदि आपको जुखां की समिश्या है तो आप गुंगने पेपदार्थों का इस्तिमाल करें कि इससे आपको जलदी राहत मिलेगी. नमर तीन दोस्तो ठंडी चीजों का शेवन करे। यदि आप कुछ ठंडी चीजों का शेवन करते हैं तो आपके गले में जलन तुरुंत कम हो जाएगी। इसके लिए आप आइस्क्रीम खाने की बजाए ठंडे फलों का शेवन करें या इनका जूस पिएं इससे आपको जल्दी राहत मिलेगी नमर चैर दोस्तो हर्बल्टी का सेवन दोस्तो कई ऐसी हर्बल्टी हैं जो गले के जलन में आराम देने बहुत ही परवावी होती हैं इसी हर्बल्टी का आप सेवन कर सकते हैं नमर पांच दोस्तो सहतूत का सेवन सहतूत का सेवन भी आपके गले में आराम करने में बहुत ही लाबकारी है नमर चैर दोस्तो निम्बू का सेवन गले के दर्द पर होने पर आप निम्बू का सेवन कर सकते हैं इससे भी आपको जल्दी राहत मिलेगी नमबर साथ दोस्तो पालक के पत्ते उबालकर पानी में छान ले इसे पानी को थोड़ा अधरकारस मिलाकर गरारे करे इसे भी आपको गले के रोक से जल्दी छुटकारा मिल सकेगा दोस्तो अगर आपको गले की तकलीफ है तो इन उपायगों करके आप गले की समिश्या को दूर कर सकते हैं धन्यवाद दोस्तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर करना और हमारे चैनल हेल्थ ओनलाइन को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आगयाने वाले वीडियो आप तक पहुंच सके